नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. यूपी की सियासत में इन दिनों काफी ज्यादा हलचल मची हुई है, जहां एक तरफ यूपी में मैनपुरी, रामपुर और खतौली इन तीनों ही सीटों में उपचुनाव हुए और इन उपचुनाव के हो जाने के बाद अब नगर निकाय चुनाव को लेकर सियासत तेज है। आखिरकार नगर निकाय चुनाव में किस पार्टी की यहां पर जीत होगी ये भी वक्त के साथ साथ पता चलेगा। लेकिन इसी बीच देखा जाए तो कई ऐसे वरिष्ठ नेता हैं जिनकी मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इसी लिस्ट में नाम शामिल है समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता azam khan का। azam khan और उनके परिवार की मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। आजम की विधायकी समाप्त की जा चुकी है, रद्द की जा चुकी है। विधानसभा से उनकी सदस्यता जब से रद्द की गई है तब से यहां पर आजम के साथ साथ यहां पर उनकी पत्नी और उनके बेटे abdullah azam khan की मुश्किलें भी कम नहीं हो रही है। योगी सरकार के नेतृत्व में अब तक ऐसे कई कड़े फैसले लिए लिए जा चुके हैं जिससे यहां पर आजम के परिवार की मुश्किलें दिन पर दिन बढ़ रही हैं। रामपुर में जो आजम का गढ़ कहा जाता है वहां पर इस बार बीजेपी ने जीत हासिल की है और अब देखा जाए तो यहां पर एक और बड़ी खबर आ चुकी है जिस पर गौर किया जाए तो सपा प्रमुख अखिलेश यादव के लिए भी वह किसी झटके से कम नहीं मानी जा सकती है, क्योंकि बात यहां पर है आजम के बेटे जो विधायक हैं abdullah azam khan. जी हां, आपको बता दें कि आजम के बेटे abdullah azam khan की हाल में कोर्ट में पेश पेशी हुई थी। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधायक azam khan की रामपुर के एम पी एम एल ए में कोर्ट में पेशी हुई। एम पी एम एल ए court में आजम के बेटे और स्वार विधानसभा सीट से विधायक abdullah azam khan के दो प्रमाण पत्रों के मामले में सुनवाई हुई। फर्जी प्रमाण पत्र मामले में साल दो हजार उन्नीस में abdullah azam की विधानसभा सदस्यता रद्द कर दी गई और कोर्ट में ये केस अब तक चल रहा है। इसी के तहत अब एम पी एम एल ए court ने रामपुर के पूर्व विधायक azam khan को इस केस में उपस्थित होने का आदेश भी दिया था। अदालत के आदेश के मुताबिक देखा जाए तो आजम अपने परिवार के साथ रामपुर कोर्ट परिसर पहुंचे, जहां पर यही देखने को मिला कि जिला एवं सत्र न्यायालय रामपुर कार्यालय में उनकी पेशी हुई। फर्जी प्रमाण पत्र मामले में सुनवाई हुई और सुनवाई के बाद भी आजम यहां पर खामोश रहे। आपको बता दें कि उन्हें यहां पर मीडिया कर्मी घेरते हुए भी नजर आए, लेकिन इस बीच यहां पर जो सामने आया वो यही रहा कि कोर्ट ने अब इस सुनवाई को टाल दिया है। सरकारी वकील अमरनाथ तिवारी ने कहा कि अदालत ने गुरुवार को पेश नहीं होने पर उन पर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया था। शुक्रवार को पेश होने को कहा और अगली तारीख अब दो जनवरी तय की गई है। उन्होंने बताया कि रामपुर से भाजपा विधायक आकाश सक्सेना ने तीन जनवरी साल दो हज़ार उन्नीस को गंज थाने में एक प्राथमिकी दर्ज कराई थी abdullah azam khan के दो अलग अलग तारीखों के प्रमाण पत्र के संबंध में। अब देखा जाए तो abdullah azam khan यहां पर प्रमाण पत्रों के मामले में बुरी तरीके से फंसे हुए हैं लंबे वक्त से, और अब इस सुनवाई को फिर से टाल दिया गया है। साल दो हज़ार सत्रह में स्वार विधानसभा सीट से चुनाव जीता था अब्दुल्ला ने और कम आयु होने के चलते हाईकोर्ट की तरफ से उन्हें अयोग्य घोषित किया गया था। वहीं अब इसी विधानसभा सीट से साल दो हज़ार चौबीस का यू पी चुनाव भी उन्होंने जीत लिया। देखना ये होगा कि आखिरकार यहां पर abdullah azam khan पर क्या कुछ फैसले होंगे कोर्ट के। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि abdullah azam khan अपने दिल के दर्द को भी कई बार छलकाते हुए नजर आए। वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि आजम की ये मुश्किलें कब खत्म होने का नाम लेंगी। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next nine news.